हर व्यक्ति आप लोगों के खिलाफ आरोप लगाएगा और आप लोगों का जीना हराम हो जाए। मैं आपको रिकॉर्डिंग सुनवाऊं क्या?
No, I, I accept my words, my lord. I accept my.
क्या फिर क्या क्या बार बार कह रहा है मैं नहीं कह रहा, मैंने नहीं कहा। ये क्या यहाँ पे क्या आप लोग पिकनिक मनाने आए?
No, my
फिर कोई भी आए, किसी की भी इज्जत उछाले और चला जाए। इस मेरी कोर्ट में एक बात आप अच्छे से समझ लीजिएगा, हर व्यक्ति जो जीवित व्यक्ति है, चाहे वो पक्षकार हो चाहे वो वकील हो, उसकी इज्जत की सुरक्षा करने का मेरी जिम्मेदारी है और मैं आखिरी दम तक उसकी सुरक्षा करने का प्रयास करूँ।
Definitely, my
अगर सर आप लोगों में इतनी शराफत होती तो मिश्रा जी ये स्टेटमेंट करने के बजाय आप पहले गुप्ता जी से बात करके सुनिए, आप ये इसको, आपका चूंकि सेकंड नंबर था, आप विड्रॉ करके अपना वकालतनामा उसमें लगा के आर्ग्यू कर लेते हैं और मैं गुप्ता जी अपना वकालतनामा विड्रॉ कर लेते हैं, आप अपना लगा देते हैं।
Ji. Then, my lord, I pray.
No sir, sorry, if you are involved in mudslinging, then be ready to face the consequences.
No, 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 my lord. I,
Mr. Mishra, how can you make an allegation against a lawyer? If it, no, Mr.
no, I'm not making any allegation, my lord.
Mishra, no, Mr. Mishra, if you have made an unfounded allegation against a lawyer, then such type of allegations are to be dealt with with iron hands. Otherwise, you people will be in a doldrums in each and every case because it will become very difficult for you to practice. हर व्यक्ति आप लोगों के खिलाफ आरोप लगाएगा और आप लोगों का जीना हराम हो जाएगा। अगर हमने लॉयर्स के खिलाफ इतना इजीली एलिगेशंस को तवज्जो दी तो मुश्किल हो जाएगी। अब ये लॉयर्स को बाहर का बात करनी चाहिए थी कि साहब ठीक है, आपने बिना इंस्ट्रक्शंस के लगा दी, बहुत अच्छा कर दिया भाई साहब, अब आप हट जाओ, मुझे बहस करनी है।
I have not contact number.
अब मैं क्या करूं उसके लिए? आपका पक्षकार अपने गुप्ता जी से मिलता है, सेक्शन 9 के लिए डिस्कस करता है जैसा आपने खुद कहा, और आपके पक्षकार को सब कुछ पता है। और अगर आप मड स्लेजिंग में इन्वॉल्व हैं तो then no sir, sorry please, then no sir, I have already pass the order.
No, my lord, I am not. I am, uh, I am, I am so sorry. I am so.
I have already passed the order. If you lawyers are not ready to understand the pros and cons of a statement before making it, then I am helpless. आप कोई कल के एंट्रेंट पड़े हैं वकालत में, बहुत सालों से हैं, और आपने एक सीनियर ऑफिस, सीनियर, अ, एडवोकेट का ऑफिस ज्वाइन किया था, वहां के आप ट्रेनी हैं।
Ji. Ji, ma'am. Ji, ji, ma'am. Definitely.
अगर आप लोगों को इतनी भी चीज नहीं मालूम है तो आई एम हेल्पलेस।
I for that I am, I am, I am taking of the one court, my lord.
आप मुझे, आप no sir, sorry, I am not, I have already pass the order sir, thank you.
Before court, I am taking it up.
I have already passed the order, thank you sir, I have already passed the order.
अगर आप लोगों में इतनी भी Courtesy नहीं है, देखिए साहब ये होता है, दो तीन चीजें होती हैं, पक्षकार ने इंस्ट्रक्शंस दिए, बाद में वो सेटिस्फाइड नहीं है, विड्रॉ कर लेता है फाइल। पक्षकार ने इंस्ट्रक्शंस नहीं दिए, फाइल हो गई। अब दो ऑप्शंस हैं, और या तो आप सीधा सीधा एलिगेशंस पे आ जाइए, और या फिर आप लोगों को लगता है कि इस चीज़ को एमिकेबली सेटल किया जा सकता है, और चूंकि अब पक्षकार दूसरे लॉयर से बहस करवाना चाहता है, तो दोनों लॉयर्स को आपस में सीधा सा तय कर लेना चाहिए, भाई अब तुम हट जाओ, हम बहस कर देंगे। और अगर पक्षकार ने इंस्ट्रक्शंस दिए हैं कि नहीं साहब मुझे इस बात का ग्रीवेंस है कि मेरे इंस्ट्रक्शंस के बगैर कैसे फाइल हुआ है, then वो के मुथुकृष्णन के लाइट में मेरे पास प्रोफेशनल मिसकंडक्ट को डिसाइड करने का जुरिस्डिक्शन नहीं है।
जी।
जब नहीं है तो मुझे वहीं भेजना पड़ेगा जहां पे जिस अथॉरिटी को जुरिस्डिक्शन। अब आप लोग खुद मड स्लेजिंग में उतर जाते हो तो मैं क्या करूं?
No my lord, I am
नहीं sir, sorry, I have already pass the order sir, fine, next.
I would like to submit lordship. Evening में मेरी क्लाइंट से बात हुई है रिकॉर्डिंग भी फोन से, तो उन्होंने बोला आपने कुछ नहीं किया तो हमने नई फाइल कर दी है, तो आप विड्रॉ कर लीजिए। मैंने बोला ठीक है, बस जस्ट आके मैंने यही सर से बोला था और कुछ उनके प्लान नहीं, अभी अभी just just in before the dais बस
नहीं, आपने हमारी बात ही नहीं हो पाई जब आमने सामने।
जो भी हो, मुझे आप ये बताइए, देखिए जिस कारण से भी दो फाइल हो गई,
इतना इशू है। यस।
अब पहली वाली मेंटेनेबल रहेगी, सेकंड वाली मेंटेनेबल नहीं रहेगी, ये बात पक्की है।
तो my lord, मैं
सो नहीं, अब मिश्रा जी आपको मैं विड्रॉ नहीं करूंगा order.
my lord, kindly my lord.
No sir, sorry. Mud sledging करने के बाद, दूसरा की इज्जत उछालने के बाद फिर आप कह दें mister मैं रिकॉर्डिंग सुनवाऊं क्या?
No, I am not making any, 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 my lord. No, <laughs> I, just I have, uh, no, I, I accept my words, my lord.
सुनवाऊं क्या? मैं आपको रिकॉर्डिंग सुनवाऊं क्या?
I accept my
क्या फिर क्या क्या बार बार कह रहा मैं नहीं कह रहा, मैंने नहीं कहा।
words.
क्या बात करते हो यार आप लोग?
This all has been stated by my client and I have informed just
मुझे ये बताइए मिश्रा जी, ये वकालत का धंधा जो है या प्रोफेशन, सॉरी धंधा जो है, शब्द वैसे वही हिंदी में आता है, परंतु अगर हम जनरल भाषा में कहें तो थोड़ा सा डेरोगेटरी भी हो सकता है, इसलिए प्रोफेशन वर्ड मैं इस्तेमाल करता हूं।
it is my mistake that I have to that, that I, I have to contact, contact with counsel.
ये सुनिए मेरी बात, ये मेरे लिए है कि आपके लिए है? ये इंस्टीट्यूशन किसके लिए है? आप लोगों को दोस्ती निभाने के लिए है कि पक्षकार के लिए? अगर पक्षकार ने आपको इंस्ट्रक्शंस दिए हैं then you are duty bound to make a statement. और अब मैंने जो ऑर्डर किया है उसमें आपके स्टेटमेंट के लिए आपको रिस्पॉन्सिबल नहीं कहा है। मैंने ये लिखा है कि अगर ये स्टेटमेंट जो कि पक्षकार के कहने पे अगर झूठा पाया जाता है, then Mister Gupta will have every right to prosecute your client. And whether I can allow any litigant to make such a false statement in such a casual manner? ये क्या यहाँ पे क्या आप लोग पिकनिक मनाने आए?
No my
फिर कोई भी आए, किसी की भी इज्जत उछाले और चला जाए, और क्या हम बैठ के खुश होएं कि ये देखो वकीलों की इज्जत आप वकील उछाल रहे हैं, बड़ा मजा आ रहा है, ऐसा करें क्या साहब?
no no my
एटलीस्ट मेरी कोर्ट में एक बात आप अच्छे से समझ लीजिएगा, हर व्यक्ति जो जीवित व्यक्ति है, चाहे वो पक्षकार हो चाहे वो वकील हो, उसकी इज्जत की सुरक्षा करने का मेरी जिम्मेदारी है और मैं आखिरी दम तक उसकी सुरक्षा करने का प्रयास करूंगा।
definitely my
किसी के भी इज्जत को उछालने नहीं दूंगा मैं। ये पब्लिक प्रोसीडिंग्स हैं। आपको समझ में नहीं आता है कि आपकी प्लीडिंग्स में अगर कुछ अब्यूजिव वर्ड्स हैं, you can be prosecuted by the others. क्या डिफेमेशन का लॉ आप लोगों के ऊपर लगता नहीं है क्या?
लगता है सर।
क्यों फिर आप लोग सोचते समझते तो हो नहीं, कुछ भी बोलते हो। अगर मिस्टर गुप्ता ने ये कहा था कि साहब ठीक है मैं विड्रॉ कर लेता हूं, whatever it may be, what he said that yesterday in the evening he had communicated to the client, और आज भी इन्होंने अभी अभी आपसे बोला, that was the correct approach.
सर मेरे को इन्फॉर्मेशन नहीं।
परंतु गुप्ता साहब की बात को हम ये कहते हैं कि नहीं, हम गुप्ता साहब वाली को मेंटेन रखेंगे, आपकी वाली that is it is the second in number, आपकी वो विड्रॉ करा के आपको लिबर्टी दे देंगे टू आर्ग्यू दैट केस, कहानी खत्म हो जाती है। आपने स्टार्ट किया और जब किया तो किया, स्टार्ट किया तो एंड तो हम करेंगे।
Sir I am I I am taking
मिस्टर मिश्रा, अगर पक्षकारों को वकीलों की इज्जत उछालने का इतना आसान मौका मैंने दे दिया तो साहब आप लोग, मैंने एक ही चीज देखी थी आपके स्टेटमेंट के बाद कि इनकी पिटीशन वकालतनामा पे है कि मेमो अपीयरेंस पे है।
वकालतनामा पे थी।
जब वकालतनामा पे है तो आपका पक्षकार ये कैसे कह सकता है कि मैंने वकालतनामा दिया ही नहीं इनको?
नहीं, उस उन्होंने ये नहीं कहा था सर, मैं आपको पूरी इंफॉर्मेशन दे रहा हूँ जो भी बात हुई थी। उन्होंने मुझे ये बताया था, जैसे ही मैंने ये लिस्ट हुआ और मेंटेबिलिटी भी लगी, आई हैव कॉल हिम, तो उन्होंने बोला हाँ मेरी बातचीत हुई थी, सेक्शन नाइन के रिगार्डिंग हुई थी और इसके रिगार्डिंग बात हुई थी, लेकिन ये कब, कब उन्होंने पेश कर दी मुझे जानकारी नहीं। मैंने बोला एक बार ये कोर्ट में लग चुका है, आपको जानकारी है क्या? उन्होंने बोला नहीं सर मेरे को कुछ जानकारी नहीं है sir.
मुझे उससे कोई मतलब नहीं है। अगर, अगर बिना इंस्ट्रक्शंस के फाइल हुआ है, can you file without any instructions?
No, he has already signed the vakalatnama and everything.
Whether I don't know. Once if he says that he had not instructed him to file, he might have signed the vakalatnama. क्या फर्क पड़ता है? अगर आप लोगों के पास कई बार होता होगा कि पक्षकार आया, वकालतनामा दे गया और बाद में उसने कहा वकील साहब मत फाइल करिएगा, मुझे फाइल वापस चाहिए, होता है कि नहीं होता है?
होता है सर, होता है।
या फाइल हो गया तो वकील साहब आप मत आर्ग्यू कीजिएगा, मुझे एनओसी दे दीजिए।
वकालतनामा इशू करने के बाद क्या वकालतनामा विड्रॉ नहीं हो सकता?
हो सकता है
तो इसमें सीधी सी बात ये थी मिश्रा, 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 अगर आप इसको सेंसिबली हैंडल करते तो आप पहले तय कर लेते कि भाई चूंकि मेरी सेकंड है तो मेरी तो नॉट मेंटेनेबल रहेगी रहेगी, मैं गुप्ता जी के साथ या गुप्ता जी को हटा के मैं आर्ग्यू कर लूंगा। तो ये एक सेंटेंस होता कि साहब ये है।
सर, ये मेरा कॉमन सेंस
नहीं सर, अब कॉमन सेंस तो कॉमन नहीं रहा तो मैं क्या करूं,
मैं ओपन कोर्ट में कह रहा हूँ, ये मेरा कॉमन सेंस नहीं रहा कि मैं क्लाइंट के लिए कर इसके लिए I am really sorry sir.
अब नहीं रहा तो मैं क्या कर सकता हूँ? सर सॉरी, मैंने आपके खिलाफ क्या ऑर्डर किया?
नहीं नहीं सर, मैं मान रहा हूँ आपके नहीं नहीं मैं मान रहा हूँ sir, but we are the professionals and I already respect each and every advocates my
In fact mister Gupta should have a grievance कि उनको, उनको, उनकी, उनकी भाई साहब ये तो मिस्टर, मिस्टर गुप्ता को परेशान होने की बात है कि बार काउंसिल भी उनके खिलाफ जाएगा। आपको तो कुछ बोला ही नहीं मैंने, मैंने, मैंने तो आपके खिलाफ कुछ लिखा ही नहीं।
नहीं, I already expect each and every advocate, my lord, but I definitely my lord, I
मैंने तो गुप्ता साहब को पूरी लिबर्टी दी है कि डिफेमेशन के लिए भी कर देंगे, अ, सिविल में भी कर लेंगे और आपका कंटेम्प्ट के लिए भी लगा देंगे।
definitely नहीं, definitely my lord, but but I taking I am I am taking a opportunity open court and I respect Mr.
तो वो क्या है? No sir, sorry, I have already pass the order, sorry sir. No sir, no sir, you should respect the court and you should think twice before making any statement before the court.
Counsel, my lord. That definitely, my lord.
This is not a picnic spot. Mind, mind it very specifically.
Def- definitely. That I have not applied my common sense, my lord.
कि आप जो भी आएंगे, yes, आप जो भी आएगा, कुछ भी बोलेगा, जाएगा, at least that will not, uh, happen in my court.
I am uh, ready to withdraw this.
No, I am not ready to allow you to withdraw your allegation. I am not ready to allow you to withdraw the allegation specifically when the order has already been passed. चलिए next.
Item number three.